हेलो लखनाओ, हम हैं हसीना मलिक और आपका इस शो में स्वागत है जिसका नाम है काईदे में रहिए, फाईदे में रहिए हम जानते आप सब क्या सोच रहे हैं? कि हमने पुलीस की नौकरी छोड़ कर आरजे बनने का फैसला ले लिया है नहीं नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, हम अब भी वहीं है, आपकी SHO हसीना मलिक, महिला पुलिस्ताना जनपत लगनाओ, सदैव आपकी सेवा में ततबर तरसल ये शो हमारी तरफ से एक कोशिश है, आप सब से डिरेक्ली जुनने की हम जानते हैं, कि आप में से बहुत से लोग हैं जो पुलिस्ते डिरेक्ली अपनी बात नहीं कह पाते हैं, अपनी मुश्किले डिस्कस नहीं कर पाते हैं, डरते हैं, जिजकते हैं और इसलिए हमने ये ताई किया है कि आज से हर रोज एक घंडा हम ये शो करेंगे आप बिना किसी डर के, बिना किसी जिजक के अपनी सारी प्रॉब्लम्स हमें बता सकते हैं और हम अपसे बादा करते हैं कि हम उन सब प्रॉब्लम्स को अच्छे से सुनेंगे, समझेंगे और उन सब का हल निकाले कि पूरी-पूरी कोशिश करेंगे हमें फोन करिये, हम इंतजार कर रहे हैं पर तब तक के लिए सुनिये ये गाना बोट बढ़ी है माडम से शुरू हो गया जजबातों का टंटा फोन बजा पर्फम काल हो बस बढ़ी हो गया कौन मोला इस ब करने माने का पर चुप रहोगे सब हलो देखे नाम बता डीटेल ये सब मत पूछेगा मेडम बता नहीं बाएंगे मजबूरी है प्रोफेशन ही ऐसा है हमारे प्रोफेशन में पर्सनल डीटेल बहुत टॉप सिक्रिट होता है क्यों ऐसा क्या प्रोफेशन है अपका चोर है जी इसके बढ़ का पापा है इसके बढ़ का पापा है आपका और अपना दोनों का टाइम बचाते है और सीधे मुद्धे पर आते है हमारी समस्या है हमारे हाथ मेडम बहुत कंट्रोल करते हैं पर ससुरे कंट्रोल होते नहीं जहां कई बढ़वा चेन घड़ी परस देखते हैं हाथ अटमेटिकली पी काबू हो जाते हैं अपने आप चलने लगते हैं रोकना चाहते हैं माडम कोई तरीका बताए इने रोकने का और कैसे कंट्रोल करे अपने हाथ को okay madam sir this is call from my department my department may I? ठीक है, Sandoshalmaa, ये ready करे okay shh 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 ready? ready yeah ready, chal Bila to all the best hello chor achoo chachachachachach association हां हां इसमें आपका ये चोर बिलुचंपत स्वागत करता है और मेरे चोर भाई इस सीनियर चोर का आपको एड़एज है ये चोरी का खयाल मन में एता है आपके हाथ पैर कंट्रोल में नहीं होते है तो आप अपने पर्स में एक फोटो रखें और फोटो किसका, ऐसा है करिश्मा सिंग का, जैसे ही चोरी का ख्याल आपके मन में आए, वो फोटो निकाल कर देख लेना, ये ख्याल जो है, बुरे-बुरे ख्याल, सडलनी गायब हो जाएंगे, और अगर इसके बाद भी आपने दिख चोरी करना चाहा, तो करिश्मा सिंग इस दुन्या से आपको गयद कर देगी, ये इसी लाइन पे ये गाना सुनिए, चोरी-चोरी-चोरी-जबी। जी, अब आप हमारी बात धान से सुनी, अपने पर्स में फोटो जरूर रखिए, लेकिन किसी और का नहीं, सिर्फ अपने माबाप का, और जब भी आपके मन में कोई भी उल्टा सीदा खायाल आए, तो उनका फोटो देखिए, और याद कीजिए, कि आप वही काम करने जा रह या शर्मिंदगी होगी, इसलिए जब भी आपको चोरी चकारी करने का मन करे, तो अपने माबाप को याद कीजिए, अपने दोस्तों को याद कीजिए, अपने शुब चिंतकों को याद कीजिए, क्योंकि आपके नाम से उनका नाम जुड़ा है, आपकी इजजद से उनकी सा बनता हुआ देखना चाहती थी अब तो हमारी मैया का आशिरवाद ही हमें बचा सकता है मैया बचाने वाली थी मैडव और ये तो काली मैया का उतार आ गई दो चार महीने तो वैसे हाथ काबू में रहेंगे तूटे हुए हाथ उसे कौट चोरी करेगा आज तो दोनों हाथ तूटने वाले है मैडव हलो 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 हे क्या हुआ हमारा अगला कॉलर हेलो जी बोलिए क्या मामला है क्या तकलीफ है वही सत्यो पुराना मसलाच साप नेवले की लड़ाई बहुंसे दुखी हूं कर नेउट इस वे तूटनेट आया विलंट आपकी इस समस्य के लिए हमारे पास एक एकसपॉर्ट है हम उनसे आपको कर रहा ह हमारी है हैंट कॉंस्टेबल पश्पासिंग इस रिष्टे में सोशल डिस्टंसिंग का होना बहुत ज़रूरी है पता ने कब कहां से वार हो जाए समझे न आप और खास करके तो आज के दिन आज का दिन? अरे करवाच होते हैं ना आज भूल गई आप? सारी बहुएं भूखे पेड़ घूमती है और कुछ बहुओं को तो भूख बिलकुल बरदास भी नहीं होती इसलिए फिर भूख से तिलमिलाई घूमती है काटने को दोड़ती है पूरा दिन और आप में बताईए बहन जी सास से जादा आसान लक्ष बहुओं के लिए पूरी दुनिया में और कोई है नहीं है ना इसलिए फिर सारा गुस्सा सास पर उतरने का पूरा चांस है चैतार है हम आपको पहले से हां इसलिए सावदानी बरत बरत ये वह इनको समझा रहे थे उनकी बहुते आप तो बहुत अच्छी है अब आप हमारी बात ध्यान से सुनिए सास बहु के लड़ाई इस दुनिया के सबसे पुरानी लड़ाई लेकिन सच बात तो ये है कि इसी नोग जोग में उन दोनों के बीच का गहरा प्यार चुपा है और जज़िन आप इस बात को समझ जाएंगी सारी मुश्किले हमेशा के लिए दूर हो जाएंगी एक दूसरे से बात कीजे एक दूसरे के दर्द तकलीफ सब कुछ समझ है उसका हल निका लिए और एक टीम बन कर रही है यह हम अपने पर्सनल तजूर्बे से कह सकते हैं कि जब एक सास और बहु एक ट पाकत वर टीम होती है इसलिए एक दूसरे से बात कीजे हल निकालियो और एक दूसरे के प्यार को समझ जी मैडम हम समझ गए बहुत-बहुत दन्यवाद मैडम ओके कायदे में रहिए वायदे में रहिए और तब तक के लिए सुनिए यह गाना अरे हाँ हाँ कोलेश पहुंद रहे है तू कहां पे आ रहे ना और आज कौन से मुवी दिखनी है पिछली बहुत बख्वास दिखाई थी सच्छी तो गंटा से इंतजार कर रहे थे अब आये है यह तो हम आओ रुको क्या हुआ मैम मोबाइल चालाण आम शोर अब आप सब जानना चाहते होंगे कि मोबाइल चालाण क्या होता है यह सुना तुमने यह तुम लोगों के साथ हो सकता है समझे हमारी बात को कुछ भी रुकी मैं बात करती हूँ आपकी हसीना मेडम से हलो जी कहिए येस मैम मैं आईशी बोल रही हूँ मैं स्टूडेंट हूँ और मेरे साथ मेरा भाई भी है संजें दोनों एक ही कॉलेज में पढ़ते हैं और हम कॉलेज जा रहे थे मेरा भाई ड्राइब कर रहा था और मैं पीछे बैठी थी मैम हमारी फ्रेंड का कॉल आ गय मैम उन्होंने हमें रोक लिया और हमें जाने नहीं दे रही है मैम हमें परिशान कर रही है और वो कह रही है कि हमारा मॉबाइल चलान हमारा कटीगा मैम यह मोबाइल चलान क्या है और हमने कुछ भी गलत नहीं किया है आप एक काम कीजिए आप फोन करिश्मा सिंग को दीज खुद का जान भी खत्रे में, सामने वाले का जान भी खत्रे में, इसलिए हमने रोका मैडम सर, अब इनको थाना लेकर आएंगे, इनका मोबाइल जब तरेंगे, फिर इनको गंबीरता समझ में आएगा, नहीं, एक मिनुट रुख जाएए, आप कुछ भी करने से पहले, आप आप फोन स्पीकर पर करिये प्लीज, हम आप दोनों से बात करना चाहते हैं, जीम, जीम आदम सर, आरुशी हमारी बात सुनिये, हमें लगता है कि करश्मा सेंग बिल्कुल सही है, आपको गाड़े चलाते वग, बोबाइल फोन का इस्तमाल बिल्कुल नहीं करना चाहिए, आपका ध्यान डिस्ट्रैक्ट हो सकता है, आपका एक्सिडेंट हो सकता है, आपको चोट लग सकती है, नहीं तो और कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रियेट हो सकती है, करिश्मा सेंग आपको जिस चीज के लिए डाट रही है, वो बिल्कुल सही है, क्योंकि ये प्लीज इनने लास्ट वर्निंग दीजे और इनका मोबाइल वापस करतीजे, लेकिन अगर इसके बाद दोबारा कभी भी इन्होंने ऐसा कुछ किया, तो आपको जो सही लगता है, आप वो अक्शन इनके अगेंस्ट ले सकती है, लेकिन ये पहली बार है, माफ कर दीजे, वर्निंग के सथ, थैंक्यू माम, I really appreciate you, थैंक्स माम, good, all the best and be very careful next time, yes माम, और हम रोज आपका शोव रेडियो पर फॉलो गरेंगी, you are really a rock star, thank you, thank you, हमें लगता है, आरुशी की प्रोब्लम शायद बहुत अच्छे से सॉल्व हो गई होगी, चली, तो सुनते है, अग लाग जी मादम सर, हम लोग जाए में, अर कहा चल दिये, जब तक मादम नहीं आती ना, यही पर रूखो, देखे, हम आपका गुस्सा बहुत अच्छे से समझते है, लेकिन ये यंग्स्टर्स हैं, हमें इनकी पाते इन्हें इनकी जबान में समझानी होगी, तब ही तो वो हमारी जाए, जा सकते हैं आप लो, थैंक यू अच्य मसफाया भी तोपाओ किया दोनों कि दोनों, ना बड़ा ट्रक दिखाई नहीं देता है तुमको, अभी ट्रक के नीच आदे तो पोस्टर कि दरा पड़े तुम दोनों कि दोनों, फोन दो, फोन दो है मत दोन, दो फोन? आप हमारा फोन को ले रही है हां मैम और हसीना मैम ने अपसे कहा आना की हसीना मैडम ने क्या का था हमें पता है उनके कहने पर हमने तुम दोनों को छोड़ भी दिया था लेकिन जैसी छोड़ा तो थिर बखलोली स्टार्ट कर दिया अपना ये फोन के साथ अभी कुछ होता थ तो नहीं मतब एक बर माफ कर दियो तो क्या लाइसेंस मिल गया क्या दुबारा गलती करने का चोपा समझ रखाए का चलो पुछवड़ी चलो फोन फोन लेकिन मैम कहा थ Siema मैम क्वड़ी आंच क्या हुआ का दिकत वहाँ ? मैम आपने हमारे बच्छों के हाँ आपके बच्चों के फोन हमने जब की है कुछ दिकात है कुछ समस्या है पर लिए क्यू? ऐसा क्या गुना कर दिया था बच्चों ने? दोपागिरी कर रहे थे, सड़क पर, बकलॉली चल रही थी फोन पे. करश्मा सेंग, जी, हमने आपसे कहा था कि उन बच्चों को बस वार्निंग दे कर छोड़ दीजे तो फिर आपने फोन क्यो लिया? नहीं हमने छोड़ दिया था मैडम सर, छोड़ने के बाद फिर से उन्होंने बकलॉली शुरू किया और इतना इतना बिजी हो गए थे फोन में कि सामने ट्रक नहीं दिखाई दिया उनको, दोलों की दोनों मर सकते थे, अपना जान भी खत्रे में था, सामने वाले का जान भी आप समझें हमारी बात को, इसलिए हमें फोन चप्त करना पड़ा, क्यों पुछपा जी? जी मैडम सर, यह बिल्कुल सही कह रही है दोपर से दोनों ने अपने आपको अपने अपने कमरे में बन कर लिये हैं, किसी के कहने पे दर्वाजा नहीं खोल रहे हैं, सुमा से कुछ, कुछ खाया पिया भी नहीं है बस यही emotional blackmail करते हैं, बच्चे, सोचते हैं कि थोड़ा बहुत रोएंगे माबाप के सामने तो जख मरा के माबाप हमारी बात मान लेंगे बिल्कुल बात मत मानना उनकी, तो दिन बंद रहने दीजे उनको कमरा में, भूक लगेगी कोई पूछने वाला नहीं होगा ना, तब उनको समझ माएगा गंभेता बहुत अच्छा, हमारे बाओजी भी हमको ऐसे कमरा में बंद कर देते ते थोड़ा आच भी जरूरी होता है, हीरे को तराशने के लिए करश्मा सिंग, जादा आच से हीरा कांच भी बन सकता है प्लीज, इनके बच्चों की मोबाइल फोन इने वापस कर देजे हम वापस कर देते अगर हमारे बास होते तो, क्या? जी माडम सिर, हमने हेड़कॉर्टरस बिजवा दिने है ना अगर आपको फोन चाहिए तो आप कल आ सकते हमें कोई समस्या नहीं, कल हम आपको वापस देदेंगे तब तक वे दूसरा फोन खरीद दीजिया नहीं, नहीं, सॉरी, सॉरी, सॉरी बहुत दन्यवाद आपका, चलिए आप, आया, एक कुल है, हलो, हाई मैम, संजे बोल रहा हूँ संजे, हाई, कहो, क्या हुआ, हमें आपको बात बतानी थी, हमने एक मोबाइल सोर से दो फोन चोरी की है क्या? पर हमें लगा कि ये बात बताने के लिए आपके इस चोर से अच्छा प्रैक्फरम हमें नहीं मिलेगा क्या है ये बच्चे? क्योंकि स्टोरी के जिम्मेदार हम नहीं, ऐसा ही करिस्मा मैडम है उन्हें बिना अथारिटी के हमसे हमारा फोन चीना और हमें अपने पुलिस होने की दौस दिखाई इसलिए हमने ऐसा किया जी, हमने बता किया है कि किसी भी इस पे रैंक की आफिसर को इसे अथार्टी है इसे का फोन चीनने की सुपान फे स्केट करने की किसी आइसा है आफिसर को नहीं वह हमें डार सकती थी, हमें समझा सकती थी, हमें वान कर सकती थी लेकिन उन्होंने हमसे हमारा फोन चील लिए जिनकी उन्हें थोटे बिलकुल भी नहीं यह बच्चे कुछ जादा ही तेज नहीं है और आप, हम हमेशे आपको कहते हैं कि अपना दिमाग जो है थोड़ा काबो में रखे ठंडा रखे उसे मगर सुनती कहा है आप हमारे, सुनने की आदत ही नहीं है ना और इस चोडी की रिपोर्ट किसी ना किसी थाने में लिखाई ही जाए इसलिए हम पहले ही आपको बता रहे हैं कि चोडी हमने की है और इस चोडी की पूरी रिस्पांसरोटी सिर्फ और सिर्फ परिश्मा मेडम की है जी हां, क्योंकि टेक्निकलिक अगर हमने कानून तोड़ा है तो करिश्मा मैम ने भी कानून तोड़ा है अगर हमें पनिश्मेंट मिलेगी तो करिश्मा मैम को भी पनिश्मेंट मिलनी चाहिए क्योंकि कानून सबके लिए एक है मैम करिश्मा सिंग हमने आपसे कहा था कि उन बच्चों का मॉबाइल फोन लोटा दीजिए तो फिर वो हेटकॉर्डर्स में है मैडम सर वहां से लाना होगा हमें हमें लगता था कि हमारे बीच चाहे जो कुछ भी हो जाए आप अपनी ड्यूटी हमेशा फॉलो करेंगी ओडर्स के खिलाफ कभी नहीं जाएंगी और हमसे जूट तो बिलकुल नहीं बोलेंगी लेकिन आजकल अब मुखालफत के साथ साथ नाफर्मानी भी करने लगी है हम जानते हैं कि वो मॉबाइल फोन ड्रॉर में रखे हैं वो हेटकॉर्टर्स कभी गए ही ने जी हमने जूट बोला उसके लिए हम आफी चाहते है मैडम सर हमने बहुत बड़ा गलती कर दिया है पर आप से एक बात कहना चाहेंगे माफ कीजेगा पर आप भी बहुत बार महीं सोचती है कि किसके सामने हमें ओर्डर देना चाहिए क्या ओडर देना चाहिए और किसके सामने नहीं देना चाहिए हम इतना महनत से शिद्दत से सच को कुरेत के वापिस आते हैं और आप एक सेकिंड लगाती उस सच का पीपरी बचाने के लिए यसे उस सच का कोई महत वही नहीं है देखे करिश्मा सिंग आपको क्या लगा नहीं अभी हमारा बात पुरा नहीं हुँ माडम से महरबानी करके आज आज आप हमारा पुरा बात सुनिये हाँ हमने उन बच्चों का फोन चीना पर इसका मतलब ये तो नहीं ना उनको लाइसेंस मिल गया फोन चुराने का क्या वो सही है? वो गलत नहीं है एक तो अपराद करेंगे फिर एलान करेंगे और हीरोगिरी करेंगे कि उन्होंने चोरी किया जैसे बहुत महान काम कर दिया हो वद्व ऐसे गुमराव भच्यों को मलेडम सराप बताएा, क्या उनको सही रास्ते पहलाना हमारा फ़र्ज नहीं है? करिश्मा सिंग, आप गलत नहीं है, हम नहीं कहरें कि उन बच्यों ने जो कुछ भी किया, वो सही था वो गलत था लेकिन वो बच्चे हैं करिश्मा सिंग वो कोई पेशेवर अपरादी नहीं है जिनके साथ आप जोर जबर्दस्ती करेंगी अपना पॉइंट समझाने के लिए बच्चों को बच्चों की तरीके से समझाना होगा न और बात यहां पर उन बच्चों की है ही नहीं बात है यहां पर मोबाइल एडिक्शन की जो की एक बिमारी है जो जिसे हमें जड़ से उखाणना होगा जो हम करने की कोशिश कर रहे हैं कभी तो हम पर भरोसा कीजिए इस दुनिया में अगर हम खुद से भी ज़्यादा किसी पर भरोसा करते हैं तो आप है मैडम सर् लेकिन हम उस भरोसे पर अपने आत्म सम्मान का बली भी नहीं चड़ा सकते हैं मैडम सर् हम बहुत अच्छे से जानते हैं कि वो बच्चे गलत हैं महीं बचाया होता यह तपने लिक उन बच्चों की जान बचाई नहीं दिल से लेकिन पिर भी करिशमसिंग वो बच्चे हैं आपने ज किया वो उसकी बदली उनिन बस वो रिबेल कर रहे हैं, जो कि गलत हैं, अब मानते हैं, लेकि फिर भी इस समस्या को हमें जड़ से उखारना होगा, जो हम करना चाहते हैं, और आप हमें करने नहीं दे रही हैं. संतो शर्मा, हमने जो वो रिसर्च फिगर्स के बारे में पता लगाने के लिए क्या हुआ? अब जी माडम सर, अब माडम सर, लगबग 16 करोड भारतीय हैं, जो किसी ना किसी चीज से एडिक्टड है, और सिमिलारिटी यह है कि कोई मानने को तयार नहीं कि उन्हें किसी चीज क कि लत लगी है. क्या? हमने तो पहले ही कहा था. का कहा था? आपने पहले का कहा था? पुषपाजी, बताईए हमको. हमने कहा था, मगर आपने सुना नहीं. सुनती भी कैसे, आपको आदत भी तो नहीं है, ना? क्योंकि जब भी आप बाइक चलाती है, बाइक को रॉकेट बन कुले, आपको सुनती ही नहीं कुछ. सब सुना ही आता है हमको. हमारे पीछे बैटर जो दुनिया वर से आप हमारा गुराई करती रहती ना, वो सब सुनते है हम. हाँ, वो ज़रू सुनेंगी आपके कान हमारी तरफ ही तो रहते है हर बार? देखे, पुषपाजी, आप बो ज़री करती नहीं है? मैडम, हमने सुना है कि हमारे बच्चों ने आज आज आपके रेडियो स्टेशन पर अंगामा मचा दिया उन्होंने रेडियो स्टेशन पर, एलान कर दिया उन्होंने चोरी किया है और इल्जाम हम पर लगाया है. नहीं मैम! हमने कोई चोरी नहीं किय मॉबाइल चोरी नहीं किये तो फिर जूट क्यूं कहा